कर्नाटक में हिंदुत्व का मुद्दा फेल, अब BJP ने बनाया ये खास प्लान। क्या भेद पाएगी जातीय समीकरण का चक्रव्यूह? कर्नाटक विधानसभा चुनाव के लिए अब बस कुछ ही दिन का समय बचा है। कांग्रेस-जेडीएस जहां सत्ता में वापसी का सपना देख रही है, तो वहीं सत्तारूढ़ BJP दूसरी बार जीत दर्ज करने का। कर्नाटक जैसे राज्य में सत्ता तक वही पार्टी पहुंच पाती है जो तमाम जातीय समीकरण को साध लें, जिसकी झलक आपको टिकट बंटवारे में भी देखने को मिली होगी। तो चलिए जानते हैं कि कर्नाटक में राजनीतिक दलों के जातीय समीकरण क्या है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर BJP कर्नाटक में जातीय समीकरण का चक्रव्यूह कैसे भेद पाएगी। BJP हमेशा से हिंदुत्व के मुद्दे पर चुनाव लड़ती आई है। नॉर्थ के तमाम राज्यों में BJP ऐसा करती आई है और इसमें उसे सफलता भी मिली है। लेकिन कर्नाटक में सांप्रदायिक मुद्दों से ज्यादा जरूरी जातीय समीकरण को साधना है। कर्नाटक में जातीय समीकरण कितना अहम है, BJP ये भलीभांति समझ चुकी है। यही वजह है कि चुनाव से ठीक पहले सत्तारूढ़ BJP ने आरक्षण का कार्ड खेला और उसमें फेरबदल कर चुनावी समीकरण बनाने की कोशिश की। कर्नाटक एक ऐसा राज्य है जहां करीब पचानवे फीसदी जातियों और समुदायों के पास किसी न किसी तरह का आरक्षण है। यही कारण है कि बोम्मई सरकार ने विधानसभा चुनाव से पहले चौंकाने वाला फैसला लेते हुए मुस्लिमों के लिए नौकरियों और शिक्षा में दिए जाने वाले चार प्रतिशत के आरक्षण को खत्म कर दिया। वहीं मुस्लिम समुदाय को ईडब्ल्यूएस कोटे के तहत आरक्षण देने की बात कही। इस आरक्षण के हिस्से को कर्नाटक के दो बड़े समुदायों Lingayat और Vokkaliga में बांट दिया गया। ईडब्ल्यूएस को राज्य में दस प्रतिशत आरक्षण मिलता है, जो सभी ईडब्ल्यूएस के तहत आने वाले समुदाय के लोगों को समान रूप से मिलेगा। मुस्लिम को दिए जाने वाले चार प्रतिशत आरक्षण को खत्म करते हुए इसके बंटवारे का फैसला लिया गया, पर यह मुस्लिम को नहीं बल्कि Vokkaliga और Lingayat समुदाय को दिया जाएगा। सरकार ने दोनों समुदाय को चार प्रतिशत से दो दो प्रतिशत आरक्षण देने का फैसला लिया है, जिसके साथ ही अब Vokkaliga समुदाय को मिलने वाला आरक्षण चार प्रतिशत की जगह बढ़कर छह प्रतिशत हो जाएगा और वहीं Lingayat समुदाय को मिलने वाला आरक्षण पांच प्रतिशत से बढ़कर सात प्रतिशत हो जाएगा। BJP का ये दांव इसलिए अहम माना जा रहा है क्योंकि कर्नाटक की सत्ता का रास्ता Lingayat और Vokkaliga समुदाय से होकर जाता है। Lingayat राज्य में BJP की सबसे बड़ी ताकत रही है, जो दशकों से BJP के साथ खड़ा नजर आया है। Lingayat पूरे राज्य में फैले हुए हैं और दक्षिण कर्नाटक के कई जिलों में निर्णायक भूमिका निभाते हैं। इस समुदाय से करीब चालीस से पचास विधायक विधानसभा के लिए चुने जाते हैं। कर्नाटक में अगर एस बंगारप्पा और मोइली जैसे मुख्यमंत्रियों को छोड़ दें तो हर बार सत्ता या तो लिंगायतों या फिर वोक्कालिगों के पास ही रही है। बारी-बारी से इन दोनों समुदायों के पास सत्ता आती रही है।
ऐसे में BJP पुरजोर तरीके से जातीय समीकरण को साधने की कोशिश कर रही है। अब इसमें उसे कितनी सफलता मिलती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। ताज़ा अपडेट के लिए बने रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।